सुमेरपुर न्यूज़ पर स्वागत है आपका। जी हाँ, सुमेरपुर में जिला परिवहन कार्यालय जल्द ही खुलने की आस बढ़ गई है और इसको लेकर सिरोही विधायक संयम लोढा ने जी हाँ परिवहन मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास से मुलाकात की है। साथ ही संयम लोढा जी ने आयुक्त रवि जैन से भी मुलाकात कर परिवहन विभाग के डीटीओ कार्यालय को सुमेरपुर के नागरिकों के लिए खुलवाने की मांग रखी है। जी हाँ, गौरतलब है कि पाली जिले में सुमेरपुर बहुत बड़ा कस्बा है और उसको देखते हुए संयम लोढा इसमें पहल की है और बाकायदा इन्होंने परिवहन मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास से मिले हैं और सिरोही विधायक संयम लोढा सुमेरपुर क्षेत्र में एक्टिव दिखते हुए दिखने लगे हैं। और कानपुरा, आपको ज्ञात होगा कि कानपुरा श्रमिक के कुएं में दबने के मामले में भी काफ़ी मदद की थी संयम लोढा द्वारा और संयम लोढा ने लोगों की समस्याओं के अनुरूप समय समय पर समस्याओं का समाधान करते नजर आ रहे हैं, सॉल्व किया है हर समस्या को। तो अब लग रहा है कि सुमेरपुर में जिला परिवहन कार्यालय खुलने से क्षेत्रवासियों को लाभ हो सकता है। जी हाँ, कौन कौन से क्षेत्र इससे लाभान्वित होंगे वो भी हम आपको बताते हैं। सुमेरपुर तहसील, बाली तहसील, रानी तहसील, नाना तहसील, बेड़ा और शिवगंज के बासिंदों को भी इससे मदद मिलेगी। जी हाँ, विधायक संयम लोढा इस बारे में जानते हैं कि शिवगंज और सुमेरपुर जो कि एक तरह से जुड़वा शहर है, उसको देखते हुए संयम लोढा ने परिवहन मंत्री से मुलाकात की और लोगों में आस जगी है और आशा की इस किरण की शुरुआत संयम लोढा के मुलाकात से हुई है। डीटीओ कार्यालय के लिए विधायक लोढा से मिला था, इसके लिए प्रतिनिधिमंडल और प्रतिनिधिमंडल को पूरा आश्वस्त किया था संयम लोढा ने कि जी हाँ, मैं जरूर मुलाकात। देखिए संयम लोढा प्रताप सिंह खाचरियावास से जो मुलाकात है उसके दृश्य और किस प्रकार से अपने खुद के विधायक पद के लेटर पेड पर लिख कर दिया है, पूरा क्या लिखा है पूरा वो आप खुद देखिए। इसको हम जूम करके दिखाते हैं बिल्कुल जिस प्रकार से सुमेरपुर क्षेत्र के लिए परिवहन कार्यालय खुलवाने की मांग विधायक संयम लोढा ने खुद की है। जी हाँ, बने रहिएगा सुमेरपुर न्यूज़ पर। जी हाँ, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा इस खबर को।